पावर हाउस स्थित सर्कुलर मार्केट में उस समय हड़कंप मच गया जब एक युवक ज्वेलर्स दुकान को उड़ाने सिलेंडर लेकर पहुंचा। व्यापारियों ने युवक को पकड़कर पुलिस के हवाले।
मिली जानकारी के अनुसार पावर हाउस मार्केट स्थित अभिषेक ज्वेलर्स को उड़ाने सिलेंडर में वायरिंग करके हाउसिंग बोर्ड निवासी अक्षय ठाकरे नामक युवक पहुंचा हुआ था। युवक ने पहले ग्राहकों को बाहर निकलवाया और फिर सराफा व्यापारी को दुकान खाली करने की चेतावनी देते हुए दुकान को उड़ाने की धमकी दे दी। इससे पूरे बाजार में अफरा तफरी मच गई। देखते ही देखते मार्केट की भीड़ ज्वेलरी शॉप के बाहर एकत्रित हो गई। जब आरोपी युवक को दुकान से बाहर निकालने की कोशिश की गई तो युवक ने साथ लाई सिरिंज से व्यवसायी पर हमला कर दिया। इसके बाद मार्केट के लोगों ने युवक की जमकर पिटाई की। सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची और सिलेंडर को जब्त कर आरोपी युवक को हिरासत में लेकर थाने लाया। घटना की जानकारी लगते ही छावनी थाने में परिजन भी पहुंच गए। वहीं सराफा व्यापारी के साथ थाने में जमकर बहस हुई। बताया जा रहा है कि सर्कुलर मार्केट की जिस दुकान में अभिषेक ज्वेलर्स का संचालन हो रहा है, उसे संचालक ने किराए पर लिया है। उसकी खरीदी बिक्री में पैसे के लेन देन को लेकर विवाद है। मामला कोर्ट में चल रहा है, जिसके चलते दुकान मालिक का परिवार परेशान है। यही वजह थी कि अपने माता पिता को परेशान देखकर युवक अक्षय ठाकरे सिलेंडर लेकर दुकान खाली करवाने पहुंचा। ग्रैंड एशियन न्यूज के लिए SHAILENDRA KHARE की रिपोर्ट।